Hello students, welcome to Doubtnut and welcome to your computer application class for class 10th and subject code 165। बच्चों मेरा नाम आकर्ष गुप्ता है और मैं आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन टीचर हूं। तो बच्चों आज का लेक्चर हमारा क्या है? आज का लेक्चर में हम html tables की बात करेंगे। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने देख, देखा था ऑडियो और वीडियो टैग का। तो ये टर्म टू का हमारा जो यूनिट html सेकेंड है उसका ये सेकेंड लेक्चर है, सेकेंड टॉपिक है हमारा html tables. तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि html tables क्या होती हैं। क्लियर? तो बच्चों अगर मैं बात करूं कि आप सबने कई कई बार आप जब इंटरनेट पे जाते हो, वेबसाइट्स एक्सेस करते हो या वेब पेजेस एक्सेस करते हो, तो वहां पे आपने डेटा देखा होगा टेबल्स की फॉर्म में। तो वो टेबल्स कैसे इंसर्ट की जाती हैं? क्योंकि क्योंकि वेब पेजेस की जो डिजाइनिंग होती है, जब वेब पेजेस का क्रिएशन होता है वो html लैंग्वेज के थ्रू ही होता है। ठीक है, तो आप डेटा क्या कर सकते हैं, वेब पेजेस के अंदर टेबल्स की फॉर्म में भी रख सकते हैं। तो हमें वही समझना है कि क्या क्या कौन कौन से टैग्स हैं जिनके हम टेबल को अपने वेब पेजेस के अंदर इंसर्ट करा सकते हैं, टेबल टेबल को एम्बेड करा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि टेबल होता क्या है। टेबल देखिए, आपने देखा टेबल्स, टेबल्स का फॉर्म बेसिक फंडा क्या होता है? बेसिक फंडा ये होता है टेबल्स का कि उसमें रोज और कॉलम्स होते हैं और आप उसमें कोई भी डेटा इंसर्ट करके रख सकते हैं। तो इसी तरह से हम वेब पेजेस के अंदर जब टेबल इंसर्ट करते हैं तो कुछ टैग्स की हमें नीड होती है जो कि html में होते हैं हमारे पास। तो आपको ये समझना है कि टेबल्स के लिए क्या-क्या टैग्स हैं और क्या टेबल्स होती है। टेबल्स का बेसिक फंडा क्या है? टेबल्स का बेसिक फंडा ये है कि वेब पेजेस के अंदर आपको डेटा अगर टेबल्स के फॉर्म में एंट्री करानी है, जिससे कि आपका डेटा एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में होगा और डेटा समझने में भी आसानी होती है। क्योंकि अगर आप टेबल्स के अंदर डेटा रखते हो तो डेटा एक तरीके का स्ट्रक्चर्ड होता है और ईजिली लोग उसको समझ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा है कि HTML tables allow web developer। जो वेब डेवलपर कौन है? जो कि वेब पेजेस को क्रिएट करते हैं, वेबसाइट्स को क्रिएट करते हैं। आप जैसे लोग भी वेब डेवलपर बनते हैं, आगे चल के आप भी बनोगे क्योंकि आप html सीख रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप इसको सीखोगे और ये वेब डेवलपिंग में काम आती है ये मार्कअप लैंग्वेज। तो क्या डेटा अरेंज किसमें करना है? रोज एंड कॉलम्स में। रोज एंड कॉलम्स आप सबको पता है। तो चलिए देखते हैं कि एग्जाम्पल की बात करूं तो ये हमारी एक टेबल है। ये क्या एक टेबल है, इसमें कुछ डेटा है हमारे बारे में। ठीक है, क्या है यहाँ पे देखिए रोल नंबर है, एक स्टूडेंट है, उनके नेम है, टीम है और रोल नंबर है और सीरियल नंबर है। तो यहाँ पे डेटा टेबल्स की फॉर्म में है। टेबल्स क्या है? Rows and columns. Rows and columns. तो कितनी रोज है इसके अंदर? इसके अंदर फोर रोज है एंड कितने कॉलम्स हैं? फोर कॉलम है। तो टेबल का साइज भी है ये कि टेबल कैसी है, फोर इंटू फोर की टेबल है कि इसमें चार कॉलम है और चार रोज है। रोज क्या? हॉरिजॉन्टल, ठीक है, कॉलम ऐसे, ठीक है, these are the columns और ये वाली रोज होती हैं। क्लियर? तो आप इन रोज और कॉलम्स को बनाने का html में कैसे क्रिएट की जाती है टेबल, और टेबल के रोज और कॉलम्स और जो डेटा है वो कैसे इंसर्ट कराया जाता है टेबल के अंदर, तो ये सब हमें सीखना है। और आपको पता है कि html में अगर कोई भी काम कर रहे हैं तो प्री डिफाइंड हमारे पास क्या है, टैग्स है। तो टेबल बनाने के लिए, टेबल में डेटा इंसर्ट करने के लिए, टेबल में रो क्रिएट करने के लिए टेबल में हेडिंग क्रिएट करने के लिए, सबके लिए हमारे पास क्या है बेटा, टैग्स हैं। तो उन टैग्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप समझ गए कि टेबल का कॉन्सेप्ट क्या है। टेबल का यही कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको अपने वेब पेजेस या html के अंदर आपको अपना डेटा टेबल्स के फॉर्म में, मतलब स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में अगर एंटर कराना है तो आप टेबल क्रिएट कर सकते हैं किसी भी वेब पेज में, ठीक है। तो देखते हैं कौन कौन से टैग्स हैं हमारे पास जिनके थ्रू हम वेब पेजेस पे टेबल्स को क्रिएट करते हैं और अपने टेबल्स के अंदर डेटा एंटर करते हैं। चलिए अगर मैं बात करूं <coughs> तो देखिए कि जो html टेबल है वो कुछ टैग्स है, इनसे डिफाइन होती है। यहां पे डिफाइन एन html टेबल। अब html टेबल को डिफाइन करने के लिए सबसे पहला जो टैग हमें नीड है वो है html का Table Tag. क्या नाम है? सबसे पहले Table Tag की नीड है, ठीक है भाई। टेबल क्या करेगा कि भाई अगर Table Tag आप यूज करोगे तो टेबल डिफाइन होगी। क्या होगी? टेबल डिफाइन होगी। फिर रो, अब टेबल के अंदर रो और कॉलम की बात होगी, रो और कॉलम की बात होगी, ठीक है। तो रो डिफाइन करने के लिए टेबल के अंदर कौन सा टैग है जिसको बोलते हैं टीआर या टेबल रो भी बोलते हैं, टेबल रो बोलते हैं या टीआर टैग भी बोलते हैं। सिंटेक्स आपको देखते जाना है। अब टी एच टैग क्या है? ये टेबल के किसी टेबल की हेडिंग डिसाइड करती है। ये क्या करती है? टेबल की हेडिंग डिसाइड करती है, ठीक है। और ये हमेशा कैसी होती है? टेबल की हेडिंग कैसी होती है? बोल्ड एंड सेंटर्ड, बोल्ड और सेंटर्ड। मतलब जो भी डेटा आप टीएच टैग के अंदर लिखोगे, जो भी डेटा आप टीएच टैग के अंदर लिखोगे वो हमेशा बोल्ड होगा बाय डिफॉल्ट और सेंटर्ड में होगा, ठीक है, बोल्ड होगा और सेंटर्ड में होगा। टीडी टैग ये क्या है? ये टेबल का डेटा जो शेल बनती है टेबल के अंदर वो टेबल का डेटा डिफाइन करती है। A table data cell is defined with the TD tag. याद रखना है टेबल डेटा, इसका फुल फॉर्म क्या होता है टीडी का? टेबल डेटा, ठीक है। और कैप्शन टैग, कैप्शन टैग क्या करता है कि भाई आपको कैप्शन के बारे में जानते हैं आप, जैसे कि आप लोग सोशल मीडिया यूज करते हैं, सोशल मीडिया में कई सारे लोग पोस्ट करते हैं और पोस्ट के नीचे अपना कैप्शन लिख देते हैं। वो कैप्शन क्या स्पेसिफाई करता है? उसके बारे में इंफॉर्मेशन, कोई पोस्ट है उसके बारे में इंफॉर्मेशन, वो कैप्शन होता है। तो इसी तरह से आप टेबल जब आप डिफाइन करते हैं html के अंदर तो आप कैप्शन टैग का यूज करके टेबल के बारे में स्पेसिफिकेशन दे सकते हैं। तो caption tag is use to specify the caption a table, table का कैप्शन, ठीक है। तो ये टैग्स हमें याद रखने के, सबसे पहले जो आएगा वो Table Tag आएगा, इसके अंदर, इसके अंदर ये सारे टैग यूज किए जाएंगे और कैप्शन टैग टेबल से पहले यूज कर, कैप्शन टैग टेबल के अंदर। तो आपको ये सारे टैग बॉडी के बाद, आप बॉडी के बाद Table Tag यूज करेंगे, उसके अंदर आप ये सारे टैग्स यूज करेंगे, ठीक है। तो टेबल हमारा एक कंटेनर टैग है, टेबल हमारा एक कंटेनर टैग है, मतलब टेबल आप क्लोज करोगे तो ओपन भी करोगे, मतलब ओपन करोगे तो क्लोज भी करोगे, ठीक है बेटा।
चलिए तो मैं आपको अगर एग्जांपल दिखाऊं, आप एग्जांपल से ज़्यादा क्लियर होगा। देखिए ये हमारी एक टेबल है, ये हमारी एक टेबल है। तो मैंने आपको एग्जांपल में दिखाया है कि देखिए ये कैप्शन है, ये कैप्शन टैग की हेल्प से आप जो भी स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन लिख रहे हो, जो भी टेबल के बारे में इंफॉर्मेशन है वो आप कैप्शन टैग में डाल सकते हो। जो भी आप लिखोगे वो यहाँ पे ऊपर डिस्प्ले होगा, ठीक है, कैप्शन टैग में। और ये रो क्रिएट करने के लिए ये देखिए जैसे यहाँ पे दिया हुआ है ये रो, ये सारी रोज है वन टू थ्री। तो टीआर टैग, अब टीआर टैग के अंदर रो है, ये रो क्रिएट करती है हमारी टीआर टैग। और उसके अंदर ये आपने यूज किए हैं TH and TD tag. TH क्या है, जो कि टेबल हेडर, टेबल हेडर बोलते हैं इसको। ये हमेशा बोल्ड होता है और सेंटर्ड होता है, बोल्ड और सेंटर्ड। देखिए यहाँ पे बोल्ड है और सेंटर्ड भी है। और टीडी टैग, टेबल का डेटा, जो डेटा आप यहाँ पे इंसर्ट कर रहे हैं शेल के अंदर, ये टीडी टैग के अंदर लिखा गया है। ये किसके अंदर लिखा गया है, टीडी टैग के अंदर। और ये कॉलम्स है, ये कॉलम्स है। तो ये एग्जाम्पल है हमारा टेबल क्रिएट करने का। सिंपल टेबल हमने इन सारे टैग्स की हेल्प से करी है। अब हमें लिखना क्या कैसे है, आप समझ गए कि भाई <clears throat> टीडी टैग क्या करेगा, टेबल के जो शेल के अंदर डेटा है वो टीडी टैग के अंदर लिखा जाएगा। टीआर क्या करेगा, एक सिंगल रो क्रिएट करेगा, मतलब ये टीआर एक सिंगल रो क्रिएट करेगा। यहाँ पे हमने तीन रो क्रिएट किए हैं तो तीन बार ऐसे लिखना पड़ेगा हमें। और ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, ये कैप्शन टैग के अंदर लिखी जाएगी। और यहाँ पे हमने टीएच टैग यूज किया, यहाँ पे टीएच। तो टीएच टैग एक इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई वो बोल्ड और सेंटर्ड होता है, हमेशा क्या होता है, बोल्ड और सेंटर्ड होता है। तो आप टीएच टैग के बीच में जो भी लिखोगे, बिटवीन जो भी लिखोगे, वो हमेशा बोल्ड हो जाएगा, सेंटर्ड हो जाएगा। और जो डेटा इंसर्ट कराया है आपने यहाँ पे, वो टीडी टैग के बीच में लिखना होगा, आपको टीडी टैग के बीच में लिखना होगा। तो these tags are the important tags. अगर टेबल आपको डिफाइन करनी है एक सिंपल सी, तो ये सारे टैग को आपको नीड होगी। अब मैं आपको बता देता हूँ, कैप्शन टैग कोई कंपलसरी टैग नहीं है कि भाई आपको यूज करना ही करना है, आप पे डिपेंड करता है कि आप कैप्शन टैग यूज करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो। बट टीआर और टीडी और टेबल ये तो चाहिए ही चाहिए हमें, क्योंकि बिना टीआर के रो नहीं बनेगी, बिना टीडी के आप डेटा नहीं डाल पाओगे सेल में, और टेबल से टेबल डिफाइन नहीं होगी। तो सारे टैग्स हमें नीड होंगे टेबल बनाने के लिए, ठीक है। चलिए देखते हैं कैसे टेबल क्रिएट करते हैं। अगर हम कोड लिखें, अगर हम कोड लिखें तो कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, आप देखिए कैसे कोड लिखा है यहाँ पे। <clears throat> यहाँ पे कोड क्या है, मैंने टेबल डिफाइन किया है। अब टेबल से पहले क्या टैग होंगे, टेबल से पहले आप सबको पता है कि भाई html पे काम कर रहे हैं, html पे काम कर रहे हैं तो सबसे पहले क्या होगा, अगर html पे काम कर रहे हैं तो html तो ओपन होगा ही, और बॉडी के अंदर लिखा जाएगा सारा कंटेंट बॉडी के अंदर, तो वो तो ऑब्वियस बात है कि आपको पता है। तो आप देखिए कैसे लिखना है, टेबल टैग ओपन किया, फिर टीआर जो भी कर रहे हो आप टीआर टैग के लिए कर रहे हो, ये टीआर जी क्या करेगी, एक रो क्रिएट कर देगी, लिखा है ना रो वन, टीआर के अंदर जो भी लिखोगे, और टीएच टैग यूज किया है तो ये कॉलम हेडिंग देंगे। टीएच क्या देते हैं, हेडिंग देते हैं, हेडिंग यहां पे लिखा है कॉलम हेडिंग।
टीआर फिर एक रो बनाई, ये दूसरी रो बन जाएगी टीआर से। टीडी लिखा, इसके अंदर क्या लिखा, डेटा है ये हमारा, ये हमारा डेटा है, ठीक है। ये रो टू का डेटा है, जो भी आपने डेटा इंसर्ट किया ये रो टू में इंसर्ट हो जाएगा हर शेल के अंदर। ऐसे हमने एक और रो बनाई, ऐसे हमने एक और रो बनाई, उसके अंदर टी टैग यूज किया, उसके बीच में डेटा लिखा और टीडी टैग क्लोज किया। तो सारे टैग क्लोज भी करने हैं हमें। तो भाई रो थर्ड का डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ये डायग्राम अपने आप में सब कुछ क्लियर कर देगा आपको। टीआर एक और रो बनाई, इसके बीच में टीडी टैग यूज किया, तीन टीडी टैग, तीन कॉलम बनेंगे इस रो के अंदर। तो भाई देखिए आपने डेटा एंटर कराया है और यहाँ पे टीआर क्लोज और टेबल क्लोज। तो जो टेबल का पूरा ब्लॉक है, ये Table Tag का पूरा ब्लॉक है, इससे आपकी टेबल क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। और देखिए यहाँ पे कैप्शन यूज किया आपने, क्या किया है, कैप्शन यूज किया है, जो कि आपके टेबल के जस्ट ऊपर आएगा, जो कि आपके टेबल के जस्ट ऊपर आएगा बोल्ड में ये कैप्शन। तो देखिए इसका आउटपुट कैसा होगा, अगर मैं इसका आउटपुट आपको दिखाऊं तो देखिए कुछ ऐसा आउटपुट आएगा आपका, कुछ ऐसा आउटपुट आएगा कि भाई देखिए तीन रो हमने यहाँ पे कितनी रो बनाई, ठीक है, मैं तीन रो लेके आया हूं, हमने यहाँ पे चार रो बनाई है, हमने क्या बनाई है यहाँ पे चार रो बनाई है, ठीक है। बस मैं तीन रो का दिखा रहा हूं आपको। तो देखिए ये टीआर टैग ने क्या कर रहा है, ये पहली वाली रो क्रिएट कर रहा है, चार। अब देखिए आप <clears throat> पहली वाली टीआर टैग, ये पहली रो, ये फर्स्ट रो है, ये फर्स्ट रो है हमारी, ठीक है। इसके अंदर मैंने तीन टीएच टैग यूज किए और टीएच टैग क्या होता है, हमेशा जो भी टीएच टैग के बीच में लिखोगे आप वो हमेशा सेंटर्ड और बोल्ड होता है। देखिए सेंटर और बोल्ड है, मतलब ये हमें क्या डिफाइन करता है, हेडिंग। किसी भी कॉलम की हेडिंग डिफाइन करने के लिए हम टीएच टैग का यूज कर सकते हैं। फिर एक रो और बनाई, ये सेकेंड नंबर रो बनाई, इसके अंदर हमने टीडी टैग यूज किया, टीडी टैग के अंदर डेटा लिखा है, तो तीन टीडी टैग मतलब तीन कॉलम क्रिएट हो गए, एक ये क्रिएट हुआ, एक ये, एक ये, ठीक है, इस रो के अंदर। फिर एक रो और बनाई, तीसरी रो है ये हमारे पास, थर्ड रो। थर्ड रो के भी अंदर हमने टीडी टैग का यूज किया हुआ है, उसके बीच में डेटा लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको शेल बनाने के लिए, कॉलम बनाने के लिए टीडी टैग के लिए, फिर ऐसे फोर्थ रो बनाई है मैंने, fourth row TD tag row data, तो फोर्थ रो क्रिएट हो गई हमारी, उसके अंदर हमने टीडी टैग यूज किए हुए तीन टीडी टैग और तीनों के बीच में डेटा लिखा हुआ है, तो ये आउटपुट होगा आपका। तो ये पूरा मतलब ये एक पूरा अगर आप समझ जाते हो तो इसका मतलब समझ रहे हो कि आप सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है। और एक बात और याद रखना, ये बॉर्डर यहां पे लिखा है, कुछ यहां पे लिखा है बॉर्डर। देखिए अगर आपको टेबल, आप टेबल को बॉर्डर स्पेसिफाई नहीं करोगे, अगर आप टेबल को बॉर्डर स्पेसिफाई नहीं करोगे, ये एक एट्रीब्यूट होता है, वैसे तो बॉर्डर एट्रीब्यूट होता है, Table Tag का एट्रीब्यूट है।
अगर आप टेबल को बॉर्डर स्पेसिफाई नहीं करोगे तो जो टेबल के किनारे किनारे आपको बॉर्डर दिख रहा है, ये टेबल में लाइंस दिख रही हैं, वो लाइंस आपको डिस्प्ले नहीं होंगी। तो आपको बॉर्डर स्पेसिफाई करना पड़ेगा, ठीक है, बॉर्डर दिखना पड़ेगा। और ये वैल्यू जो होगी, ये वैल्यू बॉर्डर की थिकनेस बताएगी। ये वैल्यू जो बॉर्डर को आपने दी हुई है, ये वैल्यू बॉर्डर की थिकनेस बताएगी, ठीक है। तो अगर आपको टेबल बनानी है, अगर टेबल का स्ट्रक्चर देखना है, डेटा सारा एंटर हो जाएगा, बट आपको टेबल का अगर स्ट्रक्चर देखना है तो आपको बॉर्डर स्पेसिफाई करना पड़ेगा Table Tag के अंदर, ठीक है बेटा। चलिए मैं आपको एक आउटपुट दिखाता हूं बिना बॉर्डर यूज किए। देखिए यहां पे मैंने, अगर आप यहां पे ध्यान से देखें तो मैंने Table Tag के अंदर कोई बॉर्डर यूज किया नहीं किया है, no border, no border use किया है। तो देखो टेबल तो बन रही है आपकी, आप ऐसे भी लिख सकते हो, एक रो ये है, एक रो ये है, row number one, row number two, ठीक है, रो नंबर थ्री, फोर, ठीक है। तो आपकी रो तो बन रही है, बट क्या हो रहा है, और रो नंबर फाइव रो बन रही है, बट आपने टेबल बॉर्डर नहीं दिया, तो देखो इसके अगल बगल कुछ बॉर्डर नहीं, कोई फ्रेम नहीं बनना, कोई बॉर्डर नहीं, नल बॉर्डर है, कुछ भी नहीं है। तो आपको अगर बॉर्डर देखना, अगर टेबल का स्ट्रक्चर देखना, ये टेबल है, टेबल है, मैं नहीं कह रहा हूं टेबल नहीं है, बट आपने यहां पे कोई भी बॉर्डर नहीं दिया हुआ है, तो आपको बॉर्डर प्रॉपर्टी देनी पड़ेगी, तभी आपको टेबल का बॉर्डर दिखेगा। और ये सारा डेटा है, ये सारा क्या है, डेटा है जो टीडी टैग के अंदर लिखा गया है, जिसे यहाँ पे लिखा है मैंने। आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, आप हॉरिजॉन्टली भी लिख सकते हैं, ठीक है। बस आपको टेबल रो हमेशा टीआर टैग क्लोज करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे देखो, पहला एक ओपन है तो क्लोज है, फिर ओपन है, फिर क्लोज है, ठीक है। पांच रो यूज किए हैं क्योंकि row number one, row number two, three, four, five, ये पांच रो हैं। और पहली वाली में हमने टी एच टैग यूज किए हैं। देखिए यहाँ पे टी एच टैग, ये टी एच टैग क्या कर रहे हैं, हेडर, हेडर डिफाइन कर रहे हैं किसी भी कॉलम का, किसी भी कॉलम का हेडर डिफाइन कर रहे हैं, और बोल्ड और सेंटर्ड है, बोल्ड और सेंटर्ड है। तो ये बिना बॉर्डर के आउटपुट है, तो बॉर्डर प्रॉपर्टी का आपको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए समझ गए ये बात। तो ये देखिए आउटपुट आप इस तरह से कोड लिख सकते हो, आप इसमें सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। तो you need to specify the important tags, आपको ये टैग्स याद रखने हैं और किस टैग का क्या काम है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है बच्चे। चलिए नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं टेबल के Attributes की। किसकी? टेबल के एट्रीब्यूट, जो Table Tag है हमारा, Attributes की, ठीक है। कौन कौन से Attributes, Attributes क्या होते हैं कि भाई देखिए Attributes आपको कई बार पता होगा कि आपने html पढ़ रखी है। तो Attributes क्या होते हैं जो कि आपके टैग्स को कुछ कैरेक्टरिस्टिक प्रोवाइड करते हैं, कुछ कैरेक्टरिस्टिक देते हैं जिससे कि आपका टेबल कुछ कैरेक्टर प्रोवाइड करके कुछ अलग-अलग चीजें कर सकता है, कोई भी टैग, कोई भी टैग, ठीक है। कुछ उनको कैरेक्टर देना जिसके थ्रू हम कुछ नई नई डिजाइनिंग, नए नए तरीके से टैग को यूज कर सकते हैं। तो यहां पे हमें जो टैग पढ़ने हैं, जो हमें Attributes पढ़ने हैं, वो देखिए सेल स्पेसिंग, सेल पैडिंग, ये सारे Attributes हमें पढ़ने हैं। बॉर्डर, बॉर्डर के बारे में भी मैंने बता दिया। बॉर्डर कलर, कलर भी, align, BG colour, frame and rules, ये सारे किसके एट्रीब्यूट हैं, याद रखने हैं। ये किसके एट्रीब्यूट है, Table Tag के एट्रीब्यूट है, ठीक है। ये Table Tag की क्या है, प्रॉपर्टीज है, जो कि एक कैरेक्टरिस्टिक उनको प्रोवाइड कर रही हैं। इससे क्या होगा कि आपका जो टेबल का लेआउट, मतलब टेबल का जो स्ट्रक्चर है वो इंप्रूव कर सकते हो। अलग अलग प्रॉपर्टी यूज करके आप अलग अलग तरह की टेबल डिजाइन कर सकते हो, ब्यूटीफुल टेबल्स बना सकते हो, ये सारी प्रॉपर्टीज को यूज करके। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वन बाय वन एक एक प्रॉपर्टी की बात करेंगे। तो चलिए सेल स्पेसिंग और सेल पैडिंग की बात करते हैं। क्या होती है सेल स्पेसिंग, सेल पैडिंग, और ये सारी प्रॉपर्टीज Table Tag के अंदर ही लिखी जाएंगी। आपको जो भी प्रॉपर्टी यूज करनी है आप इस टैग के अंदर ही लिखोगे, ठीक है, इससे बाहर नहीं लिखो क्योंकि ये Table Tag के Attributes हैं। इतनी बात समझ गए। चलिए तो आगे चलते हैं फिर हम। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं सेल स्पेसिंग की कि सेल स्पेसिंग क्या है। देखिए सेल स्पेसिंग एक प्रॉपर्टी है जो कि टेबल की शेल, जो टेबल आपने शेल बनाई है टेबल्स के अंदर, आप let suppose आपकी टेबल के अंदर कई सारी शेल्स हैं, तो वो सेल्स के बीच में जो डिफरेंस है, मतलब सेल्स जैसे एक ये सेल है, एक ये सेल है मान लीजिए, इनके बीच में जो गैप है, जो स्पेस है, उसी को हम बोलते हैं cell spacing. It is use to set the space between cells in a table. इसको हम इसलिए यूज करते हैं कि आपके शेल्स के अंदर, अगर मान लीजिए आपके टेबल के अंदर शेल है जिसमें आप डेटा इंसर्ट कर रहे हो, डेटा आप इसमें रखें, उनके सेल के बीच में कितना कितना स्पेस होगा आप इस प्रॉपर्टी के थ्रू सेट कर सकते हो। जैसे आपको स्पेस चाहिए आप वैसी स्पेस सेट कर सकते हो, और इस प्रॉपर्टी को आपको Table Tag के अंदर लिखना है। तो ये बात हो गई। और the value should be in pixel, value किसमें होनी चाहिए, पिक्सल में होनी चाहिए, ठीक है। पीएक्स वैल्यू आपने पढ़ी हुई है, पीएक्स में लेनी चाहिए। ये हो गई सेल स्पेसिंग किस, और हो गई। अब सेल पैडिंग क्या आती है। अब let suppose हमारे पास क्या है, कुछ ऐसी टेबल है, मैं सब मान लीजिए आप मेरे पास, अभी आपको मैं डायग्राम के थ्रू दिखाऊंगा, ठीक है। ये मेरे पास टेबल है, अब ये मेरी एक शेल है, ये एक शेल है मान लीजिए, हमने यहाँ पे कंटेंट लिख दिया शेल। अब मेरी शेल का जो कंटेंट है वो शेल वॉल से, ये शेल वॉल है, ये शेल वॉल है, इनसे कितने डिस्टेंस पे होगा ये सेल पैडिंग बताती है कि भाई जो कंटेंट है हमारा, कंटेंट जो टेबल जो सेल के अंदर कंटेंट है वो सेल वॉल से कितने कितने स्पेस में होगा, वो सेल पैडिंग बताती है। आप सेट कर सकते हो अपने according. It is use to set the space between the content of a cell and its border. कि भाई कंटेंट मतलब जो सेल के अंदर कंटेंट लिखा है आपने, ये कितनी स्पेस पे, इसी को बोलते हैं हम सेल पैडिंग। जो स्पेस आपकी ये आ रही है, जिसको एरो बनाए हैं मैंने, ये क्या है, सेल पैडिंग है। चलिए मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूं, उस डायग्राम से आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, उस डायग्राम से आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। देखिए यहां मैं डायग्राम लेके आया हूं। अब आप ये देखिए सेल स्पेसिंग क्या है। सेल स्पेसिंग का मतलब ये जो डिफरेंस दिख रहा है आपको, जो मैं ब्लैक से कर रहा हूं, ये डिफरेंस, ये डिफरेंस कहलाता है सेल स्पेसिंग, क्योंकि सेल्स के बीच में स्पेस कितनी है, ये डिफरेंस कहलाता है सेल स्पेसिंग। जैसे मैं ब्लैक से कर दे रहा हूं, आपको लिखा भी है, आप क्लियर हो जाओगे इस डायग्राम से। ये जो डिफरेंस है सेल्स के बीच में कितनी कितनी स्पेस है, ये कहलाती है सेल स्पेसिंग, कि it is use to set the space between the cells in a table. यहां पे चार सेल है, यहां पे क्या है बेटा, चार सेल है, और चारों सेल के बीच में जो स्पेस खाली दिख रही है आपको, जैसे यहां पे लिखा है देखिए सेल स्पेसिंग, ठीक है, सेल स्पेसिंग, तो ये सब क्या है, सेल स्पेसिंग है। और सेल पैडिंग क्या है कि ये देखिए, ये आपका सेल का कंटेंट है, ये कंटेंट सेल वॉल से, ये आपकी सेल वॉल है, ये ये इसको मैं बना रहा हूं, ये सेल वॉल से जो आपको स्पेस दिख रही है, जैसे कि ये एरो बना है, तो ये क्या है, सेल पैडिंग है। ये क्या है बेटा, सेल पैडिंग है। क्लियर। तो जो कंटेंट की कंटेंट्स का स्पेस, जो कंटेंट के और सेल वॉल के बीच में स्पेस, उसको सेल पैडिंग बोलते हैं, और सेल्स के बीच में स्पेस को क्या बोलते हैं, सेल स्पेसिंग बोलते हैं। तो ये डायग्राम बहुत अच्छा है, जिससे कि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, सारी चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, सब कुछ डिफाइन है, यहां पे लिखा हुआ है, देखो कंटेंट, कंटेंट यहीं लिखोगे ना, सेल के अंदर ही तो लिखोगे, यहां कंटेंट लिखोगे कहीं, और कंटेंट से ये डिफरेंस है, ये डिफरेंस, ये डिफरेंस जो मैं ब्लैक से बना रहा हूं, इसी को बोलते हैं हम सेल पैडिंग। ठीक है, क्लियर। और ये किसकी प्रॉपर्टीज हैं, Table Tag की प्रॉपर्टीज आपको किसमें लिखनी है, Table Tag के अंदर लिखनी है ये प्रॉपर्टीज। क्लियर, बोलिए क्लियर हो गया। अब चलो हम प्रैक्टिकल भी देखेंगे, हम प्रैक्टिकल भी इस क्लास के बाद, इस क्लास में ही देखेंगे कि कैसे कैसे हमें ये सारी प्रॉपर्टीज, मैं आपको एक प्रैक्टिकल के अंदर ही सारी प्रॉपर्टीज यूज करके बताऊंगा और टेबल्स के अंदर बताऊंगा कि टेबल्स कैसे आप लिख सकते हैं। चलो बेटा क्लियर हो गए होगा cell spacing, cell padding. Next चलते हैं, नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास आती है बॉर्डर। मैंने आपको बताया कि अगर आपको टेबल का अपने बॉर्डर देखना है तो आपको बॉर्डर प्रॉपर्टी टेबल के अंदर, Table Tag के अंदर असाइन करनी पड़ेगी, बिना इसके कुछ भी नहीं होगा, बिना इसके कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, तो आपको Table Tag के अंदर बॉर्डर प्रॉपर्टी यूज करनी पड़ेगी, तभी आपका बॉर्डर टेबल का असाइन होगा। जैसे आपने वन दे दिए, आप वन दे दीजिए, और जितनी वैल्यू दोगे, जितनी वैल्यू दोगे वो उसकी बॉर्डर की थिकनेस उतनी बढ़ती जाएगी। अगर वैल्यू इंक्रीज कराते जाओगे तो जो बॉर्डर की थिकनेस है वो इंक्रीज होती जाएगी बेटा। ठीक है, तो यहां पे लिखा है कि border attribute with the table tag is used to specify the thickness of the border lines. Border line की थिकनेस बिल्कुल बात सही है कि जितनी वैल्यू बढ़ाओगे उतनी थिकनेस बढ़ेगी। Around the, around the table, table के around the value of the border attribute should be non zero value in pixel. Non zero होनी चाहिए, क्योंकि अगर जीरो होगी तो आपको कुछ भी बॉर्डर नहीं दिखेगा, अगर जीरो होगी तो बॉर्डर कुछ भी नहीं दिखेगा। If its value is zero, if its value zero, HTML display the table without border. यहां लिखा भी है कि अगर इसकी वैल्यू जीरो होती है तो html क्या डिस्प्ले करेगा, टेबल तो डिस्प्ले करेगा विथ बट विदाउट बॉर्डर। किसके? विदाउट बॉर्डर के डिस्प्ले करेगा। ठीक है बेटा, ये याद रखना है।
And the default value is zero is the most browser. भाई देखो आपको बॉर्डर देना पड़ेगा, क्योंकि आप अगर बॉर्डर स्पेसिफाई नहीं करोगे तो आपकी टेबल नहीं चलेगी, टेबल में बॉर्डर नहीं दिखेगा। तो मोस्ट ऑफ दी जो ब्राउजर्स होते हैं जिसपे आप अपना html पेज या वेब पेज रन करते हो, ठीक है, वहां पे मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होती है, बॉर्डर की वैल्यू जीरो होती है। तो आपको बॉर्डर अपने अकॉर्डिंग स्पेसिफाई करना पड़ेगा। सिर्फ आपको इस तरह से सिंटेक्स लिखना है, बॉर्डर और बॉर्डर के पास इक्वल टू वैल्यू दे देनी है डबल कोट्स के अंदर। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया ये प्रॉपर्टी भी। नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं एक आती बॉर्डर कलर। अब जैसे कि आपने बॉर्डर स्पेसिफाई कर दिया, अब बॉर्डर बाय डिफॉल्ट तो ब्लैक आएगा, बॉर्डर बाय डिफॉल्ट तो कैसा आएगा, ब्लैक आएगा। बट आप चाहते हो बॉर्डर के कलर चेंज करना, जो बॉर्डर की लाइंस हैं उनके कलर चेंज करना चाहते हो, तो आपको बॉर्डर कलर प्रॉपर्टी देनी पड़ेगी टेबल के अंदर। कैसे, ऐसे ही लिख दोगे आप टेबल के अंदर बॉर्डर कलर, ठीक है, बॉर्डर कलर। और कलर आपको पता है आप html के अंदर कलर कोडिंग कैसे कर सकते हो, या तो हेक्साडेसिमल कलर का जो वैल्यू है कलर की वो पास कर दो या कलर का नेम दे दो। आप यहां पे लिख दोगे रेड, ठीक है, और बॉर्डर सेट कर दोगे, चाहो आप जितने भी थिकनेस चाहते हो आप, मैंने कर दिया फाइव पे, ठीक है, और टैग को कर दोगे बंद। तो क्या होगा, तो बॉर्डर कलर में जो भी कलर लिखोगे तो जो बॉर्डर आएगा आपके टेबल के अराउंड वो रेड कलर का आएगा। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर यहां पे सेट कर सकते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी अलाइन, मतलब आप क्या चाहते हो कि आपके टेबल की पोजीशन वेब ब्राउजर के अंदर आपकी टेबल की पोजीशन क्या हो, लेफ्ट अलाइनमेंट हो, राइट हो, सेंटर हो, क्या हो, तो आप अपने टेबल की पोजीशन इस अलाइन प्रॉपर्टी के थ्रू सेट कर सकते हैं। ये अलाइन प्रॉपर्टी तीन वैल्यूज लेगी, लेफ्ट, राइट और सेंटर। इसी तरह से आपको Table Tag के अंदर लिखना पड़ेगा, Table Tag के अंदर लिखना पड़ेगा अलाइन, तीन वैल्यू हो सकती हैं, आपने लिख दिया सेंटर, तो आपकी जो टेबल होगी वो वेब पेज के सेंटर में शो होगी। आपकी जो टेबल होगी वो वेब पेज के सेंटर में शो होगी। It is use to it is use to set the position of the table within the browser. आपको अपनी टेबल की पोजीशन ब्राउजर में कहां शो करनी है ये आप बता सकते हो अलाइन प्रॉपर्टी के थ्रू। तीन वैल्यू लेगा, सेंटर, राइट और left. Left is the by default position, और किसी भी टेबल की जो बाय डिफॉल्ट पोजीशन होती है वो क्या होगी, लेफ्ट होगी। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। और राइट सेंटर में be the value of alignment attribute, और कौन सी वैल्यूज हो सकती है, सेंटर और राइट। इस तरह से आपको Table Tag के अंदर ये लिखनी है, ठीक है। ये सारी प्रॉपर्टी क्लियर हो गई होंगी, मुझे लगता है सारी प्रॉपर्टी क्लियर है, आसान है, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आती बीजी कलर। अब आपको अपने टेबल के, मान लीजिए टेबल से हमने बीजी कलर प्रॉपर्टी पढ़ी थी, बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि हमको अगर अपने वेब पेजेस, वेब पेज को कलर करना है, उसका बैकग्राउंड कलर हमें क्या करना है, कलर करना है। तो ऐसे ही यहाँ पे बीजी कलर प्रॉपर्टी है, क्या है, बीजी कलर प्रॉपर्टी, जिसके थ्रू आप अपनी टेबल का बैकग्राउंड कलर सेट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, टेबल का बैकग्राउंड कलर सेट कर सकते हैं। It is use to apply the background colour to the table. बस सेम, सेम इसको भी ऐसे ही करना है, टेबल और आपको जो भी बीजी कलर चाहिए, जो भी बीजी कलर चाहिए, आप कलर का नाम दे दीजिए, कलर का कोड दे दीजिए। मैं लेट सपोज दे देता हूं ब्लू। बस इसी तरह से आप Table Tag के अंदर ये प्रॉपर्टी लिख देंगे तो आपका कलर में, आपका जो भी टेबल होगा उसका कलर डिफाइन हो जाएगा, ठीक है, पूरा कलर टेबल का उसी तरह से हो जाएगा। और एक बात और है कि आप अपने अकॉर्डिंग हर शेल का भी कलर चेंज कर सकते हैं, बट वो आने वाली क्लास में हम बात करेंगे कि कैसे हर एक शेल का कलर भी चेंज कर सकते हैं आप, जितनी भी शेल है, ठीक है, वो आप पे डिपेंड करता है। बट अगर ये कलर सेट करोगे तो ये पूरी टेबल, ये पूरी टेबल को जो बैकग्राउंड है उसका ब्लू कर देगा ये प्रॉपर्टी के थ्रू। देखो यहां पे डायग्राम देखो, यहां पे सारी प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन है, इस डायग्राम के अंदर सारी प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन है, वो कहां कहां प्रॉपर्टी है, सेल पैडिंग कहां है, सेल स्पेसिंग कहां है, बॉर्डर कलर, जैसे कि देखो बॉर्डर कलर, ये बाहर वाला क्या है, बॉर्डर कलर है, ये ब्लू ब्लू दिख रहा है, ठीक है। और ये सेल बॉर्डर ही इसको बोलेंगे, ये बॉर्डर कलर है, सेल बॉर्डर, ये बॉर्डर है टेबल का। और ये शेल अलग है, शेल अलग चीज है, हम पहले बाहर की बात कर रहे हैं, शेल अलग है, ठीक है। बीजी कलर, टेबल का बीजी कलर अलग है, या ईच सेल, ये शेल है ना, हम ईच सेल का भी कलर सेट कर सकते हैं और सेल का बॉर्डर भी सेट कर सकते हैं। ये हमारी क्या है, सेल है सारी। तो देखो यहां पे किया क्या गया है कि हर एक शेल का कलर भी सेट है और बीजी कलर भी सेट है, हर एक शेल का बॉर्डर भी अलग है। तो आप सेम प्रॉपर्टी, ये सेम प्रॉपर्टी जो हमने अभी पढ़ी है, बीजी, बॉर्डर कलर, ये कलर, सारी प्रॉपर्टीज आप टीडी टैग के अंदर भी यूज कर सकते हैं। किसके अंदर? टीडी टैग के अंदर, इस टैग के अंदर भी यूज कर सकते हो। तो आप अपने शेल को अकॉर्डिंग अपना कलर दे सकते हैं और अपने टेबल को अट्रैक्टिव या ब्यूटीफुल टेबल बना सकते हैं, ठीक है। इस इस टैग के अंदर देखो, यहाँ पे देखो सेल स्पेसिंग आपको दिखा दिया गया है कि सेल स्पेसिंग क्या है, जो कि ये डिस्टेंस है, सेल्स के बीच में जो डिस्टेंस है, और सेल पैडिंग वही कि कंटेंट से सेल वॉल की दूरी, ये देखो। तो इस डायग्राम के अंदर आपको सब कुछ क्लियर कर दिया गया है कि कौन सी क्या प्रॉपर्टी है। शेल्स के लिए अलग है और टेबल के लिए अलग है, ठीक है, क्लियर बेटा। चलो अब जो हमारे पास एक प्रॉपर्टी आती है नेक्स्ट, वो क्या है, फ्रेम। फ्रेम का मतलब समझते हो, आपने घरों में देखा है, आपके घरों में सीनरीज होती हैं, फ्रेम्स होते हैं जिसके अंदर आप फोटोज, पोर्ट्रेट्स लगा के रखते हो, वो फ्रेम होते हैं जिसको वो, ठीक है, वो फ्रेम होते हैं। जैसे टेबल के अंदर भी फ्रेम है, टेबल भी क्या है, एक फ्रेम है। ये ये एट्रीब्यूट क्या है, इस एट्रीब्यूट इंपॉर्टेंट है, the attribute to specify which sides of the table frame should be displayed. अगर आपने कोई टेबल बनाई है, उसमें बॉर्डर है, उसमें क्या है, टेबल है, बॉर्डर है, तो कौन सा फ्रेम, आप ये फ्रेम प्रॉपर्टी के थ्रू आप ये बता सकते हो कि कौन सा फ्रेम, किस साइड का टेबल का फ्रेम, किस साइड की टेबल का फ्रेम डिस्प्ले होगा। और इसकी कई सारी वैल्यूज हैं, इस फ्रेम की वैल्यूज बहुत सारी हैं, उन वैल्यूज को हम देखते हैं एक करके, ठीक है, और कैसे इस फ्रेम, इस फ्रेम प्रॉपर्टी को, एट्रीब्यूट को हमें यहाँ यूज करना है बेटा, ठीक है। देखिए किस तरह से यूज करना है, सिंटेक्स देखिए आप, टेबल के अंदर आपको सिर्फ फ्रेम लिखना है और फ्रेम के अंदर जो वैल्यूज हैं, जो वैल्यूज हैं वो आपको यहाँ पे लिख देनी है। कई सारी वैल्यूज हैं, हर एक वैल्यू अलग अलग तरह से काम करेगी, ठीक है। कि आप ये वैल्यू रखेंगे तो आपको इस टाइप का फ्रेम दिखेगा, इस टेबल का फ्रेम दिखेगा। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी वैल्यूज है।
ये देखिए आप ये सारी वैल्यूज फ्रेम को दे सकते हैं। तो अगर हर एक वैल्यू को डिस्क्रिप्शन दिया गया कि अगर ये वैल्यू देंगे तो क्या होगा, ये वैल्यू देंगे तो क्या होगा। चलिए हम एक एक करके डिस्कस करते हैं एक एक वैल्यू को। अगर आप वॉइड वैल्यू देते हैं, क्या देते हैं, वॉइड, तो ये समझ लीजिए वॉइड का मतलब only outside borders are not displayed. मतलब अगर आपने वॉइड दिया है तो जो बाहर का फ्रेम है वो डिस्प्ले नहीं होगा, बाकी सारा फ्रेम आपको डिस्प्ले होगा। अबव, अगर अबव दिया तो ओनली टॉप लाइन, और जो टॉप आउटसाइड है ये टॉप, वो डिस्प्ले होगा। अबव का मतलब। बिलो का मतलब ओनली बॉटम बॉर्डर, जो बॉटम वाला बॉर्डर है सो ओनली वो डिस्प्ले होगा, ठीक है। हाइट्स, एच हाइट्स का मतलब क्या है, जो <clears throat> टॉप और बॉटम, मतलब हॉरिजॉन्टल। एच का मतलब क्या है यहाँ पे, हॉरिजॉन्टल साइड्स। हॉरिजॉन्टल कौन सी होती है, ये साइड्स होती है टेबल की, सिर्फ ये डिस्प्ले होंगी, ठीक है। वी साइड्स का मतलब अगर यहां पर पास करोगे तो सिर्फ टेबल की ये साइड डिस्प्ले होंगी, जो वर्टिकल साइड्स हैं। अगर एल एच एस लिखोगे left hand side, left hand side तो ओनली जो लेफ्ट साइड की बॉर्डर है, जो लेफ्ट साइड की बॉर्डर है वो डिस्प्ले होगी, ओनली लेफ्ट साइड की बॉर्डर डिस्प्ले होगी। अगर आर एच एस लिखोगे तो ओनली राइट साइड बॉर्डर, सिर्फ राइट साइड का बॉर्डर डिस्प्ले होगा। अगर बॉक्स लिखोगे आप, प्रॉपर्टीज पास करोगे तो वो सिर्फ एक बॉक्स मिलेगा, मतलब आपको चारों साइडें दिखेंगी जो बाहर की है, मगर अंदर कुछ नहीं दिखेगा, अंदर कोई भी लाइन नहीं दिखेगी, सिर्फ बॉक्स बन जाएगा, ऐसा एक बॉक्स बन जाएगा। अभी हम देखेंगे इसको, ठीक है, एक सिर्फ बॉक्स बन जाएगा। अगर बॉर्डर दोगे तो ऑल फोर साइड सब कुछ डिस्प्ले होगा, अगर बॉर्डर दोगे आप तो सब कुछ डिस्प्ले होगा यहाँ पे। तो ये सारी वैल्यूज फ्रेम की हो सकती हैं कि अपने अकॉर्डिंग कौन सी वैल्यूज आप पास करिए कि उसके अकॉर्डिंग आप जो भी चाहेंगे टेबल का फ्रेम डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है बेटा। इन चीजों को याद रखना है। एच साइड्स का मतलब हॉरिजॉन्टल साइड्स, जैसे कि ये हॉरिजॉन्टल साइड्स हैं। वी साइड्स का मतलब है वर्टिकल साइड्स, ये कि वर्टिकल साइड्स है टेबल की, सिर्फ ये डिस्प्ले होंगी। तो चलिए देखते हैं हम एक एक करके कि कैसे हमने इसको अप्लाई करना है, कैसे इंप्लीमेंट करना है। पहले एक बात समझ लेते हैं, एक नोट समझ लेते हैं हम यहाँ पे। एक नोट क्या बोल रहा है कि table frame, frame property and rules can be drawn in the absence of the border attribute. आपको जब आप फ्रेम यूज कर रहे हैं, आप फ्रेम फ्रेम एंड एक रूल्स प्रॉपर्टी और है जिसको भी हम डिस्कस करेंगे आगे चल के, रूल्स प्रॉपर्टी, इनको आपको बॉर्डर एट्रीब्यूट के साथ यूज नहीं करना है। सिर्फ बॉर्डर एट्रीब्यूट नहीं यूज करोगे आप, बॉर्डर एट्रीब्यूट्स नहीं होना चाहिए टेबल के अंदर, ठीक है, बॉर्डर एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए। However, if the border attribute is expressed and has a value zero, अगर वैल्यू आपकी बॉर्डर आपने अगर लिखा, अगर आपने बॉर्डर टेबल के अंदर लिख दिया, टेबल के अंदर जैसे आपने बॉर्डर भी लिख दिया और फ्रेम प्रॉपर्टी भी लिख दी, ये दोनों एक साथ यूज नहीं होंगी, ठीक है, नहीं होंगी।
It will overwrite the any values enter for frame. मतलब अगर आपने बॉर्डर एट्रीब्यूट यूज किया इन दोनों के साथ तो ये दोनों वर्क नहीं करेंगे। सीधे कहने का मतलब है ये दोनों वर्क नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपको बॉर्डर प्रॉपर्टी यूज नहीं करनी जब आप फ्रेम और रूल्स प्रॉपर्टी को यूज कर रहे हैं आप टेबल के अंदर। क्लियर? ये नोट है यहां पे ये लिखा है, ठीक है बेटा, ये बात को ध्यान रखना है आपको। चलिए I think ये क्लियर होगा नोट कि आपको सिर्फ क्या करना है, जब आप frame and rules property use कर रहे हैं तो आपको बॉर्डर प्रॉपर्टी टेबल के अंदर यूज नहीं करनी है। अगर करोगे तो ये दोनों काम नहीं करेंगे, ये वर्क नहीं करेंगी प्रॉपरली, ठीक है बेटा। चलिए आगे चलते हैं, अब देखते हैं किस तरह से मैं फ्रेम प्रॉपर्टी का यूज करना है, फ्रेम एट्रीब्यूट का यूज करना है। ये देखो मैंने कैसे लिखा, ये मैंने पूरा कोड लिखा है और मैंने क्या लिखा है, फ्रेम एच साइड्स। सिर्फ वो सारी वैल्यूज जो हमने टेबल चार्ट्स के अंदर देखी थी वो सारी वैल्यूज में से मैंने एक वैल्यू उठाई है जिसका मतलब है हॉरिजॉन्टल साइड, जिसका मतलब क्या है, हॉरिजॉन्टल साइड, सिर्फ टेबल की हॉरिजॉन्टल साइड दिखेंगी। तो मैं आपको आउटपुट दिखाता हूं कि ये मैंने टेबल क्रिएट करने का एक कोड लिखा हुआ और जिसके अंदर मैंने फ्रेम प्रॉपर्टी यूज करी जिसके अंदर वैल्यू दी है एच साइड्स, तो सिर्फ उस टेबल की हॉरिजॉन्टल साइड्स दिखेंगी और कोई साइड्स नहीं डिस्प्ले होंगी। तो देखिए ये आउटपुट है, ये देखिए हॉरिजॉन्टल साइड्स है ना, ये दोनों, ये दोनों हॉरिजॉन्टल साइड्स है, बाकी कुछ डिस्प्ले नहीं हो रहा है इस टेबल के अंदर। कंटेंट डिस्प्ले होगा, बाकी कोई भी लाइंस, कोई भी बॉर्डर डिस्प्ले नहीं हो रहा है, सिर्फ एच साइड, सिर्फ हॉरिजॉन्टल साइड्स यहां पे डिस्प्ले हो रही हैं। ये ठीक है, हॉरिजॉन्टल साइड्स हैं ये देखा। तो आप अगर फ्रेम के अंदर एच साइड्स लिखोगे तो ये होगा, बाकी कुछ भी डिस्प्ले नहीं हो रहा है, सिर्फ हॉरिजॉन्टल साइड्स डिस्प्ले हो रही हैं, टॉप वाली और बॉटम वाली। क्लियर है? ये टेबल का कंटेंट है, ये मैंने यहाँ पे T R tag use, T, T D use किया हुआ है, यहाँ पे टी एच यूज किया हुआ है, जैसे कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है ये पूरा। आप भी इस तरह का कोड लिख के, आप सेम टू सेम कोड लिख के अपने नोटपैड में चला सकते हो ये चीजें। ये सारा कोड मैंने इसीलिए लिख दिया कि आपको अगर प्रैक्टिकली करना तो आप यहां से कोड देख के अपने कंप्यूटर के अंदर अपने, ठीक है, कर सकते हैं ये काम। चलिए अब और भी देखते हैं, आगे चलते हैं। देखिए मैंने यहां क्या यूज किया, फ्रेम इक्वल टू बॉक्स। क्या यूज किया हुआ है, फ्रेम इक्वल टू बॉक्स। तो अब क्या होगा, सिर्फ बॉक्स बन के आएगा और इसके अंदर डेटा होगा, इसके अंदर डेटा होगा, सिर्फ बॉक्स बनेगा। देख लो मैं यहां पे बॉर्डर प्रॉपर्टी का यूज नहीं कर रहा हूं, सिर्फ फ्रेम प्रॉपर्टी का यूज कर रहा हूं। तो देखिए ये आउटपुट आएगा आपका। सिर्फ देखिए चारों साइड आउटसाइड डिस्प्ले हो रही है, अंदर कुछ भी डिस्प्ले नहीं, कोई लाइंस कोई बॉर्डर नहीं डिस्प्ले हो रहा है, सिर्फ एक बॉक्स बना है, उसके अंदर एक टेबल है। तो ये किस तरह से हो रहा है, फ्रेम बॉक्स की वजह से। फ्रेम की वैल्यू क्या दी हमने, बॉक्स दी है। ठीक है बेटा, क्लियर, बहुत अच्छे।
यहां तक समझ आ गया होगा, बहुत सिंपल है ये तो, मैंने टेबल बहुत सिंपल बना दिया आपके लिए, मैंने सारा आउटपुट दिखा दिया आपको, आप समझ गए होगे आप। नेक्स्ट, अब देखो मैंने यहां लिखा वाइड, एक वाइड प्रॉपर्टी भी है, इससे क्या होगा, फ्रेम की एक वाइड प्रॉपर्टी भी लिखी मैंने, कई सारी जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है उनको देख के दिखा दिया है, तो आप समझ जाओगे किस तरह से आपको वैल्यूज पास करनी है फ्रेम के अंदर। तो ये टैग लिखा इसी में जाएगा और वैल्यूज इसी में पास होंगी। तो देखो क्या होगा, वाइड का मतलब कुछ भी नहीं, वाइड का मतलब वैसे होता है एम्प्टी, वाइड का मतलब होता है एम्प्टी, कुछ नहीं, नन होता है, और नन भी बोल सकते हैं मतलब कोई बॉर्डर नहीं। तो व्हाइट का मतलब कोई बॉर्डर नहीं डिस्प्ले होगा, नो बॉर्डर, चाहे वो आउटसाइड हो चाहे इनसाइड हो, कोई भी बॉर्डर डिस्प्ले नहीं हो रहा है। मैंने फ्रेम के अंदर क्या यूज किया हुआ है, wide equal to frame equal to wide. तो ये इनकी वैल्यूज है। वो चार्ट आपको याद रखना है और उस चार्ट के अंदर कौन कौन सी वैल्यूज फ्रेम एट्रीब्यूट की हो सकती है बेटा, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए अब आगे हम बात करते हैं रूल्स एट्रीब्यूट की। अभी हमने फ्रेम एट्रीब्यूट देखा, अब रूल्स एट्रीब्यूट किस लिए काम करता है? रूल्स एट्रीब्यूट इनसाइड बॉर्डर के लिए वर्क करता है कि कौन सा विजिबल होना चाहिए, कौन सा पार्ट इनसाइड बॉर्डर। जैसे कि ये आउटसाइड बॉर्डर है टेबल का और ये अंदर वाले क्या है, इनसाइड बॉर्डर है ये टेबल के, जैसे ये, ये सारे इनसाइड बॉर्डर है और ये आउटसाइड बॉर्डर है बाहर वाला, ठीक है। तो अब ये प्रॉपर्टी, रूल्स प्रॉपर्टी ये बताएगी आपको कि कौन सा, कौन सा इनसाइड, इनसाइड पार्ट आपको डिस्प्ले होना है। इसकी भी कुछ वैल्यूज होंगी, वो वैल्यूज आप यूज कर सकते हैं, इनकी भी कुछ वैल्यूज होंगी। तो देखते हैं क्या क्या वैल्यूज हो सकती हैं। ये देखिए, ये एक टेबल है हमारे पास और ये सारी वैल्यूज हो सकती हैं रूल्स की। ये क्या सारी वैल्यूज हो सकती हैं रूल्स की। अगर आप रूल्स के अंदर rules equal to none pass करोगे तो मतलब नो लाइंस, कोई भी लाइन डिस्प्ले नहीं होगी इनसाइड बॉर्डर, कोई भी लाइन डिस्प्ले नहीं होगी इनसाइड बॉर्डर में। अगर आप ग्रुप्स लिखोगे तो ग्रुप्स मतलब सारी लाइंस, सारी सब कुछ डिस्प्ले हो जाएगा, ऐसे ग्रुप बन के पूरा सब कुछ, ठीक है। Lines between the row groups and column groups, ये हो जाएगा। रोज लिखोगे, अगर रोज लिखोगे सिर्फ रोज डिस्प्ले होंगी, सिर्फ रोज डिस्प्ले होंगी ऐसे ऐसे करके। अगर आप कॉल्स लिखोगे तो सिर्फ ऐसे करके डिस्प्ले होगा, ये इनसाइड की बात कर रहा हूं। और ऑल लिखोगे तो ये हो जाएगा, ऑल लिखोगे तो क्या होगा, ये होगा, ठीक है। ऑल में ये होगा बेटा, ऑल के लिए ये होगा, और ग्रुप्स के लिए क्या होगा, ग्रुप्स के लिए ऐसे होगा, ग्रुप्स के लिए ऐसे होगा, ठीक है, ये ग्रुप्स के लिए होगा। और ये कॉलम्स के लिए होगा इस तरह से, और रोज के लिए ये होगा, ठीक है। तो अगर आप ये इनसाइड कौन सा पार्ट आप चाहते हो डिस्प्ले कराना, कौन सा पार्ट विजिबल कराना चाहते हो, तो आप रूल्स प्रॉपर्टी के थ्रू ये वैल्यूज लिख सकते हो, ये वैल्यूज लिख सकते हो। तो मैंने उसको भी समझाया है, इसी तरह कोडिंग के थ्रू समझाया है। तो आप देखिए मैंने क्या लिखा है यहाँ पे टेबल्स के अंदर rule property all, all use करिए, क्या यूज करिए, ऑल वैल्यू यूज करिए। तो देखिए आउटपुट आएगा क्या। अब देखिए बाहर का कुछ भी नहीं आ रहा, इनसाइड सारा डिस्प्ले हो रहा है, इनसाइड सारा डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है बेटा, इनसाइड सारा डिस्प्ले हो रहा है।
सारी लाइंस, सारे बॉर्डर्स अंदर वाले। यहाँ पे मैंने क्या यूज किया हुआ है, रूल्स ऑल। तो आप उनमें से कोई भी वैल्यू यूज कर सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग कैसी टेबल बना रहे हो, जिस तरह से आपको टेबल का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है आप उस तरह से काम कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ रूल्स रो लिखा है, रोज लिखा है, देखिए सिर्फ रोज डिस्प्ले होंगी, तो देखिए सिर्फ रोज हो रही है। यहाँ पे कॉलम भी होती है बट नहीं हो रही, सिर्फ रोज हो रही, क्योंकि मैंने रूल्स के अंदर क्या लिखा हुआ है, रूल्स, सिर्फ रोज। तो रोज वाली जो इनसाइड बॉर्डर है वो सिर्फ डिस्प्ले होंगे, ठीक है, क्लियर। तो ये सारी प्रॉपर्टी थी Table Tag की, उनकी वैल्यूज दिखा दी मैंने। तो ये सारा चीज, ये आपको सब कुछ याद रखना है, टेबल इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, Table Tag इंपॉर्टेंट है, उसके एट्रीब्यूट सारे इंपॉर्टेंट है बेटा, और किस तरह से उनकी क्या क्या वैल्यूज हो सकती हैं वो सारी इंपॉर्टेंट है। कोई भी इस चैप्टर से ऐसा कुछ भी नहीं कि इस चैप्टर से कुछ भी नहीं पूछा जा सकता, सब कुछ पूछा जा सकता है। तो चलिए अब हमारा टाइम है प्रैक्टिकल का, तो चलिए हम प्रैक्टिकल देखते हैं कि हमको कैसे टेबल्स, तो मैं आपके लिए कैसा प्रैक्टिकल बनाऊंगा कि जिसमें आपको क्या करना पड़ेगा, सारी प्रॉपर्टीज आप एक बार Table Tag के अंदर यूज कर लेंगे। तो चलिए get ready for the practical.
तो स्टूडेंट्स देखिए ये हमारा कोड है, ठीक है। तो आज हमने टेबल के बारे में पढ़ा है, तो हमने टेबल की कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी। तो मैंने आपको यहाँ पे तीन टेबल बनाई, इस कोड के अंदर मैंने तीन टेबल बनाई, जैसे कि एक टेबल ये है हमारी पूरी, ठीक है, एक टेबल ये है और एक टेबल हमारी ये है। तो बच्चों मैंने सारी प्रॉपर्टीज़ Table Tag की और जो जितनी भी हमने बताई थी, जैसे कि alignment property, border, cell padding, cell spacing, BG colour, border colour, ठीक है, फ्रेम्स, रूल्स, तो मैंने तीनों टेबल्स में अलग अलग प्रॉपर्टी यूज़ की है। तो मैंने अगर मैं बात करूं पहली टेबल की, तो पहली टेबल के अंदर मैंने align property, border property, cell padding property, cell spacing property, BG colour और बॉर्डर कलर प्रॉपर्टी यूज़ करी है। तो ये पहली टेबल है और ये पहली टेबल में रो, ठीक है, हेडिंग, सब कुछ है, सारा डेटा है टेबल का जो मैंने हाईलाइट कर दिया है। फिर सेकंड टेबल में मैंने फ्रेम्स प्रॉपर्टी यूज़ करी है, उसको अलाइन सेंटर कर दिया है, ठीक है। ये वाली सेकंड टेबल है जिसके अंदर हमने फ्रेम्स प्रॉपर्टी यूज़ करी है, उसकी वैल्यू दी है एच साइड्स। और आप सबको पता है कि फ्रेम प्रॉपर्टी करेगी क्या। फिर थर्ड टेबल बनाई है मैंने, थर्ड टेबल में मैंने रूल्स प्रॉपर्टी यूज़ करी है और उसको वैल्यू दी है रोज़। तो देखिए, और अलाइन किया है राइट, ठीक है बेटा। तो ये हमारे तीन टेबल के कोड है। तो इस तरह से कोड हमें लिखना है। आप, मैंने ऐसे लाइंस बाय लाइंस लिखे क्योंकि स्पेस बचाने के लिए आपको समझ में आए इसलिए ऐसा लिखा है। आप वन बाय वन करके भी लिख सकते हो, एक के नीचे एक भी लिख सकते हो, ठीक है बेटा। तो चलो देखते हैं इसका आउटपुट कैसा आएगा। मैं आउटपुट आपको अगर दिखाऊं इसका, ठीक है, तो ये हमारा कुछ ऐसा आउटपुट आएगा। ये आपको आउटपुट दिख रहा है मैं मेरे सामने।
जो हमने पहली टेबल बनाई थी, जो हमने पहली टेबल बनाई थी उसका आउटपुट ये है कि उसमें मैंने cell padding, cell spacing, T H tag, B G colour और बॉर्डर कलर। देखो मैंने बॉर्डर कलर यूज़ किया है तो बॉर्डर कलर से क्या हो रहा है बेटा कि रेड बॉर्डर कलर यूज़ किया तो रेड आ रहा है, बीजी कलर येलो यूज़ किया था तो पूरी टेबल येलो में आ रही है, और टी एच टैग मैंने यूज़ किया था तो ये देखो टी एच टैग यूज़ करने से जो भी सेल का डेटा है, क्योंकि टेबल हेडिंग है, टेबल हेडिंग है तो सेल का डेटा देखो बोल्ड आ रहा है और सेंटर्ड आ रहा है, बाकी टीडी टैग के अंदर ये डेटा है सारा, ये डेटा टीडी टैग के अंदर आ रहा है, ठीक है। और अलाइन मैंने लेफ्ट रखा है तो ये लेफ्ट अलाइन है, वेब पेज से लेफ्ट अलाइंड है। फिर सेकंड टेबल की बात करें तो सेकंड टेबल पे मैंने फ्रेम प्रॉपर्टी यूज करी जिसके अंदर मैंने यूज किया है एच साइड्स, मतलब हॉरिजॉन्टल साइड्स। तो फ्रेम क्या कर रहा है कि आउटसाइड का जो फ्रेम है, जैसे कि ये, ये दिख रहा है आपको ऊपर आउटसाइड, तो एक नीचे लाइन आ रही है, एक ऊपर लाइन आ रही है, मतलब ये हॉरिजॉन्टल लाइन डिस्प्ले कर रहा है, सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन्स डिस्प्ले कर रहा है। और ये थर्ड टेबल के अंदर क्या है कि मैंने रूल्स प्रॉपर्टी यूज करी है, और रूल्स आपको क्या करता है कि जो इनसाइड बॉर्डर होता है, टेबल का इनसाइड बॉर्डर के साथ आपको, आप उसके साथ चेंजमेंट मॉडिफिकेशन कर सकते हो। तो मैंने रूल्स के अंदर देखिए क्या यूज किया था, रोज, तो अंदर जो रोज वाली लाइन है सिर्फ वो डिस्प्ले हो रही है, ठीक है। तो अगर मैं आपको कोड पे वापस ले जाऊं, अगर मैं कोड पे वापस ले जाऊं तो देखिए यहाँ पे अगर मैं एच साइड्स की जगह, यहाँ पे एच साइड्स की जगह मैं यहाँ चेंज कर रहा हूँ, यहाँ मैं चेंज कर रहा हूँ, मैं एच साइड्स की जगह वी साइड्स कर दूँ और सेव कर दूँ फाइल को, कंट्रोल प्लस ऐसे, या आप ऊपर जाके सेव कर सकते हैं ऐसे, और सेम आप इसको फिर से रिफ्रेश कर लो तो देखो क्या हुआ, चेंज हो गया इस सेकंड वाली टेबल में, जो पहले हॉरिजॉन्टल साइड्स थी वो वी साइड्स हो गई, अब वी साइड्स हो गई, ठीक है। ऐसे ही मैं और भी चेंज कर सकता हूं, मैं यहां मैं बॉक्स लिख सकता हूं, फ्रेम के अंदर बॉक्स बॉक्स लिख सकता हूं, जैसे मैंने बॉक्स लिखा और सेव कर दिया। फाइल को सेव करना जरूरी है, जो भी चेंजमेंट करोगे तभी वो दिखेगा आपको, ठीक है। फिर अगर मैं करता हूं तो देखो बॉक्स बन गया, बन गया, ठीक है। क्या हो गया, बॉक्स बन गया कि नहीं हो गया। तो जो भी फ्रेम्स की वैल्यू आप चेंज करते हो उस हिसाब से आपका बॉर्डर, आपका फ्रेम सेट होता जाएगा। इस हिसाब से फिर रूल्स, अगर रूल्स की प्रॉपर्टी देखें, हम रूल्स प्रॉपर्टी की बात करें रूल्स वाले में, तो रूल्स वाले में रोज कॉल्स था, ग्रुप्स था, ठीक है। अगर मैं ऑल कर दूं, ऑल कर दूं तो देखो क्या होगा, और सेव कर दूं ऑल करने के बाद फिर मैं जाऊं, ठीक है, और रिफ्रेश करूं तो जितनी भी रोज जितनी भी रोज और कॉलम्स वाली लाइन है देखो डिस्प्ले हो रही है, यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है, ये कर्सर मेरा माउस का देखिए आप, यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। तो इस हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी प्रॉपर्टीज टेबल की यूज कर सकते हैं आप, बहुत सारी टेबल्स ऐसे बना सकते हैं। अगर मैं फर्स्ट वाले की बात करूं तो आपको सेल पैडिंग और सेल स्पेसिंग दोनों दिख रही है, सेल पैडिंग और सेल स्पेसिंग दोनों दिख रही है, ठीक है। स्पेसिंग देखिए आप, आप हर टेबल, मैं अगर सेल पैडिंग सेल स्पेसिंग बढ़ा दूं, इंक्रीज कर दूं इनकी वैल्यू, अगर मैं यहाँ जाऊं पहली वाली टेबल के अंदर सेल पैडिंग की वैल्यू मैं फाइव कर देता हूँ, सेल स्पेसिंग की वैल्यू मैं सिक्स कर देता हूँ, ठीक है। तो देखना आपको स्पेस बढ़ती हुई और चेंज होती हुई दिखेगी और फाइल को सेव कर दीजिए। फाइल को सेव करने के बाद आपको जाना है यहाँ पे और रिफ्रेश कर देना है। देखो हुआ, टेबल का साइज भी इंक्रीज हो गया और सेल पैडिंग सेल की वजह से स्पेसिंग भी बढ़ गई और पैडिंग भी बढ़ गई। स्पेसिंग भी, पैडिंग ये होती है कि ये हमारा सेल डेटा इस सेल वॉल से कितना दूर है, ये हमारी पैडिंग होती है। और जो आपको बीच में स्पेस दिख रही है, ये ये बीच में स्पेस दिख रही है, ये सेल स्पेसिंग होती है, ठीक है। तो आप कुछ भी वैल्यू देके सेल स्पेसिंग सेल पैडिंग कर सकते हैं। तो आई थिंक ये प्रैक्टिकल आपको क्लियर होगा। आप एक बार फिर से कोड को देख सकते हैं और ऐसे ही अपने अपने कंप्यूटर्स के अंदर भी आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं बच्चों। तो आपको अगर ये कोड सेम टू सेम आपको इंप्लीमेंट करना है तो आपको करना क्या होगा, आपको सिर्फ इस कोड को लिखना होगा नोटपैड पे और फाइल को डॉट html से सेव करना होगा। तो आप जैसे मैंने कोड लिखा, आप सेम टू सेम इस कोड्स को भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं बेटा, ठीक है। तो आपको सारी प्रॉपर्टी यहाँ से क्लियर हो जाएंगी अगर आप एक बार खुद इंप्लीमेंट करके देखेंगे, ठीक है। तो चलिए आई थिंक ये सारे प्रैक्टिकल क्लियर होगा आपको। तो चलो क्लास में वापस चलते हैं।
चलिए, तो आपने देखा होगा प्रैक्टिकल, अब प्रैक्टिकल से वापस आ गए हैं हम क्लास में, तो आपने समझ गए होगा कि टेबल्स को कैसे डिजाइन करना है, कैसे कलर करना है। तो आप ऐसे प्रैक्टिकल का यूज करके आप मेरे ये जो आपने देखा, जो पढ़ा, उसको एक बार आप प्रैक्टिकल करके घर पे भी देखना, तो आपको पता चल जाएगा कि टेबल्स कैसे क्रिएट करनी है और वो सारी प्रॉपर्टीज को आपको याद करना जरूरी है, ठीक है बेटा। तो चलिए फिर मिलेंगे अगली क्लास में, और अगली क्लास में मैंने जितना भी आपको अभी तक पढ़ाया है, जैसे कि मैंने आपको ऑडियो वीडियो टैग का सेशन पढ़ाया है, Table Tag पढ़ाया है, तो उसका क्विज सेशन लेंगे अपन। लाइव आऊंगा मैं आपके सामने अगली क्लास के लिए, ठीक है। और मैं वहां क्या करूंगा, क्विज सेशन होगा जितना मैंने अभी तक पढ़ाया है। अच्छे से क्विज होंगे, बहुत अच्छे से, जिससे कि आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकोगे। आउटपुट बेस्ड क्वेश्चन होंगे, जिस तरह से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिस तरह से आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मैं उस तरह के क्वेश्चन आपके लिए लाऊंगा। तो चलिए तब तक के लिए बच्चों अपना ध्यान रखिए, तब बाय बाय, टेक केयर, और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करिए, सैनिटाइजिंग करिए और पढ़ाई करते रहिए अपने अच्छे से।